हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मेरे चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। गाइस, आज मैं व्रत में खाने वाली मिठाई की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए देख लेते हैं मिठाई की रेसिपी। ये मिठाई हम किसी भी व्रत में खा सकते हैं और किसी भी दिन बना सकते हैं। आसान रेसिपी है, तो चलिए देख लेते हैं। ये देखिए गाइस, यहाँ पर मैंने कढ़ाई ली है और एक छोटी चम्मच घी डाल दिया है। ये घी ऑप्शनल है। और ये मैंने फुल क्रीम दूध लिया है। आप कोई भी दूध ले सकते हैं, वैसे फुल क्रीम ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ये देखिए, ये मैंने एक लीटर दूध लिया है और दूध को हम उबाल लेते हैं। इसे धीरे धीरे चलाते रहेंगे और लो टू मीडियम फ्लेम रखें। दूध को चलाते रहना है, छोड़ना नहीं है, नहीं तो कढ़ाई में नीचे चिपक जाएगा और साइडों में दूध लग जाता है। इसे चम्मच से हटा दें। ये देखिए इस तरीके से, और दूध को गाढ़ा होने तक हम चलाते रहेंगे और बीच बीच में फ्लेम कम या ज़्यादा करते रहें। तो ये देखिए, ये दूध हमारा गाढ़ा हो गया है और इसी तरीके से खोया बनाते हैं। तो हम इसकी खोया की मिठाई भी बना सकते हैं। इसे हम थोड़ा सा गाढ़ा और करेंगे। तो गाइज़, अगर आपने खोया की मिठाई बनानी है तो आप इस तरीके से खोया बनाएं और फिर इसमें चीनी डालें। ये मैं आपको आगे बताऊंगी। तो ये देखिए, ये इसे हम थोड़ा सा और चला लेते हैं। और गाइज, इस तरीके से खोया घर पर बनाकर हम बिना मिलावट की मिठाई घर पर ही बना सकते हैं। तो ये देखिए, ये मैंने चीनी डाल दी है। तो ये आधी कटोरी चीनी खोया के हिसाब से मैंने डाली है। अगर खोया की मिठाई बनानी है तो आप इसमें एक कप या आधी कटोरी चीनी डालें। और ये मैं आलू की मिठाई बनाऊंगी तो मैं इसमें एक कटोरी चीनी डालूंगी। डाल दी है मैंने। तो ये देखिए, इसे मिक्स कर लेते हैं। चीनी मेल्ट हो जाएगी तब तक हम इसे चलाते रहेंगे। और गाइज, इसे तीन से चार मिनट तक और पकाएंगे। ये चीनी हमारी मेल्ट होगी तब ये खोया फिर से पतला हो जाएगा। ये देखिए, ये चीनी मेल्ट हो गई है और ये फिर से खोया पतला हो गया है। अब हम इसे फिर से पकाएंगे, फिर से इसे गाढ़ा होने तक चलाते रहेंगे। और गाइज, इस मिठाई को हम कभी भी बना सकते हैं और इस मिठाई को 10 से 15 दिन तक फ्रिज में रख सकते हैं। और मैं इसमें आलू डालूंगी तो आलू की मिठाई तीन से चार दिन तक हम खा सकते हैं। ये मैं थोड़ी सी ज़्यादा बनाऊंगी इसलिए मैं आलू डाल रही हूँ और ये व्रत के लिए बना रही हूँ। आप भी इस तरीके से बना सकते हैं। ये बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई बनती है और बिल्कुल आसान रेसिपी है, आप इसे ज़रूर बनाइए। तो ये देखिए गाइस, ये मैंने कुछ ड्राई फ्रूट लिए हैं। ये 20 से 25 बादाम और काजू लिए हैं, चार इलायची ली हैं। इलायची के बीज निकाल लेते हैं और फिर इसी में डाल देते हैं।
तो ये देखिए, ये मैंने इलायची के बीज निकाल लिए हैं और अब इसका हम पाउडर बना लेते हैं। तो ये देखिए, ये पाउडर बना लिया है और ये बारीक पाउडर बनाया है, ज़्यादा मोटा नहीं रखना है। तो इसी तरीके का पाउडर बनाएं मिठाई के लिए। तो अब हम फिर से अपने दूध को देख लेते हैं। तो ये देखिए, ये दूध और चीनी गाढ़ा हो गया है। इसे थोड़ा सा और चला लेते हैं। ये देखिए, ये थोड़ा सा नीचे लग गया है। ये मैंने छोड़ दिया था बीच में, तो ये थोड़ा सा लग गया है। अभी हम इसे थोड़ी सी देर और पका लेते हैं, उसके बाद ड्राई फ्रूट डालेंगे इसमें। तो ये देखिए, ये थोड़ा थोड़ा गाढ़ा हो गया है और अब हम इसमें ड्राई फ्रूट डाल देते हैं। ये मैंने पीसे हुए काजू और बादाम डाल दिए हैं और एक कटोरी नारियल का बुरादा डाल दिया है। ये आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं और जो भी ड्राई फ्रूट आपको पसंद है वो आप डाल सकते हैं। अब हम इसे मिक्स कर देते हैं। तो ये देखिए, ये ड्राई फ्रूट सभी मिक्स हो गए हैं और ये थोड़ा सा गाढ़ा भी हो गया है। तो इसे हम थोड़ी सी देर और पकाएंगे। और गाइज, इस तरीके से भी हम खोया की बर्फ़ी बना सकते हैं। ये खोया में चीनी डाल दी है और ड्राई फ्रूट डाल दिए हैं और ये देखिए, ये गाढ़ा हो गया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और फिर इसे किसी थाली या प्लेट में निकाल लेते हैं और इसे सेट करके आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे और फिर इसकी बर्फ़ी बना लेंगे। तो इस तरीके से भी हम बर्फ़ी बना सकते हैं, लेकिन मैं नहीं बना रही हूँ, मैं इसमें आलू डालूँगी। तो ये सभी चीज़ें हमारी गाढ़ी हो गई हैं, ड्राई फ्रूट, दूध, चीनी सभी मिक्स हो गए हैं अच्छे से। तो ये देखिए, ये मैंने आलू लिए हैं, ये पाँच से छः आलू हैं, मीडियम साइज़ के आलू हैं ये, और इसे मैंने उबाल लिया था और मैश कर लिया है। तो ये देखिए, ये मैंने इसमें डाल दिया है और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो गाइज़, आलू में बिल्कुल भी गांठें नहीं रहनी चाहिए। ये देखिए, इस तरीके की गांठें निकाल दें या फिर आप इस तरीके से इसे मैश कर दें अच्छे से। और गाइज़, इसमें आलू की गांठ रह जाएंगी तो बर्फ़ी हमारी ख़राब होने का डर है और बर्फ़ी में टेस्ट भी नहीं आएगा। तो गांठें नहीं रहनी चाहिए, या तो चम्मच से अच्छे से इसे मैश कर दें या फिर गांठें निकाल दें। तो इस तरीके से इसे अच्छे से मिक्स कर लें और फिर इसमें दो टेबलस्पून घी डाल दें। तो ये देखिए, ये मैंने घी डाल दिया है। तो आप घी इसमें एक टेबलस्पून भी डाल सकते हैं। मैंने दो टेबलस्पून घी डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं। और इसे अच्छे से गाढ़ा कर लेना है, पतला नहीं रखना है। पतला रखेंगे तो हमारी मिठाई अच्छी नहीं बनेगी। तो ये देखिए, इस तरीके से इसे चलाते रहें, अलट पलट करते रहें और इसे बिल्कुल गाढ़ा हो जाए तब तक इसे चलाते रहें।
तो ये देखिए गाइस, ये बिल्कुल गाढ़ा हो गया है ये हमारी मिठाई का मिक्सचर। और अब हम इसे फ्लेम बंद कर देते हैं और गरम कढ़ाई है इसलिए इसे चलाते रहेंगे। और गाइज मैं इसमें थोड़ा सा घी और डाल रही हूँ। ये देखिए, ये मैंने थोड़ा सा घी और डाल दिया है, ये ऑप्शनल है। ये मैंने इसलिए डाला है कि ये मिठाई हमारी अच्छी दिखे, मिठाई का मिक्सचर अच्छा दिखे, वीडियो में थोड़ी सी साइन आ जाए, इसलिए मैंने ये डाला है। तो ये थाली में मैंने घी डाल दिया है, नीचे घी लगा दिया है और अब ये पेस्ट डाल दिया है। इसे हम सेट कर लेते हैं। इसे चम्मच से सेट कर लें या फिर किसी कटोरी से सेट कर लें। ये देखिए, ये मैंने सेट कर दिया है। और अब हम इसे गार्निश करने के लिए ये तरबूज के बीज डालेंगे। तो ये देखिए गाइस, ये मैं तरबूज के बीज ऊपर से डाल रही हूँ और इसे कटोरी से सेट कर दूँगी। आप इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं या फिर आप इसमें चांदी का वर्क भी लगा सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे आप वैसे ही इसे गार्निश कर सकते हैं। तो ये मैंने तरबूज के बीज डाल दिए हैं और इसे ये देखिए इस तरीके से कटोरी से सेट कर देते हैं। और अब इसमें, अब इस मिठाई के ऊपर हम नारियल का बुरादा डालेंगे। ये देखिए, ये मैंने थोड़ा सा नारियल का बुरादा लिया है और इसे भी हम ऊपर से डाल देते हैं। ये देखिए इस तरीके से इसे डाल दें और इसे भी कटोरी से सेट कर दें। और गाइज आप भी इस तरीके से ये मिठाई बनाते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और ये रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो भी मुझे कमेंट करें। तो ये देखिए, ये नारियल का बुरादा मैंने सेट कर दिया है कटोरी से। ये देखिए, ये देखने में कितना सुंदर लग रहा है और ये मिठाई खाने में बहुत ही टेस्टी है। आप भी इस तरीके से ज़रूर बनाइए और बनाते हैं तो कमेंट करिए। और अब इसे रख देते हैं। आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं आधा घंटा के लिए। और ये देखिए, अब इसे कट कर लेते हैं। आप इसे किसी भी आकार में कट कर सकते हैं और छोटा या बड़ा साइज आप कट कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये मैं आपको कट करके दिखा देती हूँ और ये बिल्कुल आसानी से कट जाती हैं। बिल्कुल सॉफ्ट मिठाई बनी है हमारी, बहुत ही टेस्टी मिठाई है। तो गाइज आप इस मिठाई को ज़रूर बनाइए और इसमें कोई मिलावट भी नहीं है। तो इसी तरीके से घर पर मिठाई बनाएं व्रत में और एंजॉय करें। ये बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई बनती हैं और आसान तरीका है मिठाई बनाने का। तो गाइज़ ये देखिए, ये मैंने तोड़कर आपको दिखाई है मिठाई, ये कितनी सुंदर लग रही है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, आप ज़रूर ट्राई कीजिए। और ये वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसिपी के साथ, आसान रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना व अपनों का ध्यान रखें और पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।